तुला रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 16 अक्टूबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 16 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तीथी है आमा वस्या नक्षत्र है हस्त पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सुक्र वार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बज के 22 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बज के 49 मिनट में रितू है सरद आजी का दिन काल है 11 घंटे 27 मिनट 12 सिकेंड का महिना है अस्विन आजी के दिन सुभ समय सुरू होता है 11 बज के 40 मिनट एम से 12 बज के 50 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 8 बज के 40 मिनट एम से 9 बज के 26 मिनट एम तक राहू काल सुरू होता है 10 बज के 40 मिनट एम से 12 बज के 6 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग इस विडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस विडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे जै मादुरगे कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके प्रेम संबंध के बारे में मित्रों प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन पॉसिबल है कि किसी पुरानी और छोटी मोटी बात को लेकर आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपका नोक जोक होगा आपका बहस होगा लेकिन अगर आपके घर पडिबार की बात करें तो घर पडिबार के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार है दोस्तों आज के दिन अगर आप अपने घर पडिवार में कोई पडिवर्तन, कोई बदलाव करना चाहते हैं, तो पडिवर्तन के दृष्टी कौन से आपका शम है, आपका शाथ अबश्य देगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें, तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शम है, सामानने से बहुत जियादा नीचे है दोस्तों, आज से पहले अगर आपने किसी व्यक्ती से पैसे उधार लिया था, तो आज के दिन संभव है कि उधार लिया गया धन आपको वापस देना पड़ेगा, आपको चुकाना पड़ेगा और इस वजह से आने वाले समय के दोरान धन संपती के मामलों में, पैसों के मामलों में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा दोस्तों, अगर आपके सुवास्त की बात करें, तो सुवास्त के दृष्टी कौन से आपका समय सामानने तोर पे सही रहेगा दोस्तों आज के दिन की शुरुवात आप ध्यान और योगा से करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके सुवास्त के मामलों में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोटके भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक के बारे में दोस्तों आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है पाँच यनी की फाइब आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है नारंगी और सुन हरा दोस्तों आज के दिन अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आप अशनान ध्यान करने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें वेडियो के नीचे जै हनुमान कमेंट कर दें धन्यवाद